कोटा से बड़ी ख़बर है चावनी रामचंदरपुरा में एक व्यक्ति की निर्मम हत्या करती गई दुकान के बाहर सो रहे शक्स को पत्थर से कुछला गया है गुमानपुरा थाना पुलीस मौके पर पहुंची है अब हारेक एंगल से इस पूरे मामले की जाच परताल की जा रही है कि आखे हत्यारों की क्या नियत रही सत्या के पीछे क्या वज़े सत्या के पीछे इस बात को लेकर के हारेक एंगल से जाच परताल की जा रही है आसपास के CCTV कैमरों को भी खंगाला जाएगा तो कोटा से इपड़ी खबर है चावी रामचंद्रपुरा में एक व्यक्ति की निर्मम हत्या करती गई है दुकान के बाहर सो रहे शक्स को पत्थर से कुछला गया है गुमानपुरा थाना पुलिस मौके पर पहुँची है अब इसी खबर को लेकर जादा जानकारी के साथ हमारे सेयोगी गुल मौमद हमा ऐसा जोड़ चुके हैं गुल क्या कुछ जानकारी इस सत्याकान को लेकर अब तक जी देखे आयुशी आज सुबे जो है पुलिस उसना मिली की एक दुकान के बाहर जो है पुन के सना हुआ जो है शोव मिल पड़ा हुआ है इस पर जो है गुमान पुलिस मोके पर पहुचिए यह जो इलाका है शाउनी रामचंद्र पुड़ा इलाका है जहां पर तोभी की दुकान चलाने वाला जो शुरेश है उसका चुछ जो है बताया गया है और वह अक्तर दुकान के बाहर ही जो है इसके पीछे पुलिस में मोके से बारीजी से चबुत एकत्र किये हैं और पता लगाया जा रहा है कि यह अट्यकान क्यों हुआ है और इस तरह से पत्थर पास में पून के चले हुए पढ़े है कि अट्यक्त हुए है वह पत्तक से पितल करी हुए है अभी जलाल पता नहीं लग पाया है कि शुरेश को किसने मारा और क्यों मारा है लेकिन पुलिस जो है इसकी बारीजी से पर्ताल से परतार चुदू कर दियो है और जो अट्यारे हैं उनका शुराग लगाने में दुए कि अट पास पूंत को भी जो है इस जो होँ है और से बौद बहुत बहुत शुक्री आपका हमाइस आजुडने के लिए पूरी जहनकारी के लिए वालने घाल